नमस्कार आपको रोनाली कीचन में स्वागत है आज मैं आपके साथ सेर करने वाली हूँ टमाटर घिंडी मस्टार मसाला की रेसिपी आसा करती हूँ आपको रेसिपी जरूर पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक मैं यहां पर ले रहे हूं परीब 200 ग्राम भिंडी मैंने इसे अच्छे से धो लिया है अब हम इसे दो हिस्सों में काट लेते हैं अगर आप थोड़ा सा बड़े साइज के भिंडी ले रहे हैं तो आप उसे तीन हिस्सों में कार सकते हैं देखिए मैंने इस तरह सारे भिंडी को काट लिया है अब करता हैं मस्टार पेस्ट की त्यारी इसके लिए मैं आप ले रहे हूं दो टीस्पून मस्टार शीर्ड, हाफ टीस्पून जीरा, थोड़ा सा हल्दी, दो से तीन ड्राय रेड चिली, थोड़ा सा लेह सुन इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और इसे अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे देखिए मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है, अब प्यान में लेते हैं थोड़ा सा सर्चो का तेल, हम इसमें भिंडी डाल कर थोड़ा सा प्राय कर लेंगे हमें भिंडी को ज्यादा प्राय नहीं करना है हमें इसे हल्का सा प्राय कर लेना है तीन से चार मिलिक के लिए मेडियम प्लेंग पर भिंडी हमारा प्राय हो गया है अब हम इसे निकाल लेते हैं उसी प्यान में हम डालेंगे थोड़ा सा और सर्चो का तेल थोड़ा सा पंच भूरन कड़ी पत्ता कटी हुई टमाटर मैंने यह पर दो बड़े साइज का टमाटर काट के लिया है इसे हमें थोड़ा सा सब्ट होने तक फ्रै कर लेना है टमाटर थोड़ा सा सब्ट हो गया है अब हम इसमें डालते हैं मस्टाड पेस्ट इसे हमें लो फ्लेम पर तीन से चार मिनित के लिए ठ्रै करना है कि फ्लेम हमें हाई नहीं करना है हमें लो फ्लेम पर ही इसे ठ्रै करना है अब हम इसमें आर करते हैं फ्रै की हुई भेंडी श्वाद अनुसर नमक और इसे हमें अच्छे अच्छे से मिला लेना है अब हम इसमें डालते हैं थोड़ा सा पानी पानी हमें ज्यादा नहीं डलना है क्योंकि भेंडी को हमें ज्यादा नहीं पकाना है बस ग्रेवी के लिए फोड़ा सा पानी हम इसमेंट आर करेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसे दो से तीन मिनिट के लिए कुख कर लेंडी है लोगें पादा मैंने इसे दो मिनिट के लिए पका लिया है आप करते हैं फ्रेम को आफ देखिए रेडी हो गया हमारा कमाटर भींडी मस्टाड मसाला इसे आप राइस के साथ सर्प कर सकते हैं राइस के साथ खाने में यह ज्यादा अच्छा लगता है इसे आप घर पर एक बार जरूर ट्राय करेगा यह दिखने में जितना सुंदर है खाने में उतना ही दिश्टी आप इसे घर पर जरूर एक बार ट्राय करेगा अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुलेगा थांक्यू